नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप लोग Tech and Social चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ अगर आप Redmi का स्मार्टफॉन कोई सा भी यूज करते हैं तो अपने मुवाइल फॉन यानि स्मार्टफॉन की जो स्क्रीन है उसको कैसे रिकॉर्ड करें चाहें आप कोई भी गेम खेल रहे हो पबजी खेल रहे हो और आप चाहते हैं कि आप उसको रिकॉर्ड करके दूसरे को भेजें सेंड करें वाटसब के थुरू या किसी भी दूसरे माध्यम से तो आपको अपने स्मार्टफॉन यानि मुवाइल फॉन की स्क्रीन कैसे रिकॉर्ड करनी है ताकि आप कोई भी चीज कर रहे हैं वो सारी चीजे रिकॉर्ड हो जाए वीडियो के फॉर्मेट में तो यह इस्पेसली उन लोग लिए वीडियो है जो रैडिमी का फॉन इस्तमाल करते हैं अगर आप रैडिमी का फॉन नहीं इस्तमाल करते तो आपको जो स्क्रीन रिकॉर्डर एप्स है उसको फ्री में डाउनलोड करना पड़ेगा प्ले स्टोर से बहुत सारे एप्स हैं आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं क्योंकि रैडिमी के फॉन में स्क्रीन रिकॉर्डर आटा ही आता है तो यहां पर यह देख लीजिए यह स्क्रीन रिकॉर्डर एक एप्स है यहां पर इस तरह के एप्स आपको प्ले स्टोर पे काफी सारे मिल जाएंगे आप वहां से ले सकते हैं तो यहां सीखेंगे अपने मुवाइल फॉन की स्क्रीन को कैसे रिकॉर्ड करें तो सबसे पहले जब भी आप पहली बार एप्स को खोलेंगे तो आपको कुछ सेटिंग करनी पड़ेगी सेटिंग नहीं करेंगे तो दिक्कत आएगी तो सेटिंग का ओप्शन ह सबसे पहले आ गयाра गोलाशन सबसे पहले जो आता है वो देख लीजिए यहां पर और गया है अईसयलेशन रिकॉर्ड करना चाहते है, SD में करना चाहते है या सिंपल मतलब HD से भी नीचे करना चाहते है क्योंकि इससे जो आपका इस्पेस है, जो वीडियो की फाइल है, वो बड़ी बनेगी Full HD में बड़ी बनेगी HD में छोटी बनेगी, उससे कम में SD में उससे कम बनेगी ठीक है, तो यहां से आप यह सभी में रहता है, तो यहां पर यह देखी आ गया आपको सेलेक्ट करना है, माल लो SD में करना है, तो आपने ऐसे कर दिया ठीक है, अब हो सेलेक्ट हो गया अब वीडियो क्वालिटी वीडियो क्वालिटी जितनी ये हाई रखेंगे 40 Mbps 32 Mbps तो आपकी वीडियो की जो क्वालिटी है जो sharpness है वो बढ़ जाएगी आप इसको भी select कर सकते हैं तो मैंने इतना ही कर रखा है और मैं इसको हमेशा full SD में करता हूँ तो मैंने full SD select कर रखा है अब मैं आपको दिखाता हूँ orientation orientation सबसे ज़्यादा important चीज है orientation से ये होता है कि आप अपनी screen को जैसा mobile दिख रहा है इस तरहे खड़े में आपको करना है record तो अगर ये खड़े में करेंगे record तो ये होता है portrait mode ये दिखिए portrait मैंने select कर रखा है portrait मतलब photo जैसे एक photo होती आदमी की passport size तो उस तरह है तो इसमें क्या होगा किवल आपकी screen record होगी screen और बगल में कोई भी काला पीला नहीं आएगा लेकिन अगर आप इसको कर देते हैं landscape में तो ये आपकी screen record होगी लेकिन इसके बगल में इतना हिस्सा और आएगा इतना हिस्सा black में इतना और आएगा अगर आप अपनी वीडियो को किसी frame में लगाना चाहते हैं mobile frame में तो वो उसमें नहीं बैठेगा इसके लिए आपको portrait select करना पड़ेगा तो कोई भी आपके वीडियो जो record होगई ये screen अब कोई भी mobile का साचा होगा उसके अंदर आपकी वीडियो आ जाएगी तो portrait made में हमेशा record कीजिए sound source आप चाहते हैं कि आपने जो mic लगा रखा है उसकी आवाज record हो तो mic पे select कर लेंगे अगर बंद करना चाहते हैं कि ना smartphone का ना mic का आवाज record हो तो mute कर लीजिए ये mute हो गया यानि किसी के भी आवाज record नहीं होगी या cable smartphone की आवाज record करना चाहते हैं तो sound system कर लीजिए तो यहां मैंने mic कर रखा है क्योंकि मैं mic से कर रहा हूँ माइक से करता हूँ यहां पर यह है fix frame rate यानि automatic आपका जो भी एक वीडियो के लिए अच्छी quality की frame rate होती है वो automatic select हो जाएगा इसके बाद आ गया नीचे यह मैंने fix कर लिया न और इसके बाद automatic अपने हाथ से भी आप select कर सकते हैं 30 fps 24 fps 15 fps इसका मतलब होता है frame per second यानि जितना higher आप करेंगे उतनी अच्छी quality की वीडियो आपकी होगी लिकिन मैंने normal कर रखा है क्योंकि कभी-कभी editing में आपका software इसको support नहीं करता तो मैंने कम कर रखा है lock a screen to end यानि जैसे ही आपकी screen से display से जैसे ही display off होगी आपकी जो recording चल ली थी वो record होके SD card में save हो जाएगी या mobile के internal storage में save हो जाएगी ये इसका मतलब है ये मैंने कर रखा है और so touch gesture यानि मैं record जो कर रहा हूँ तो मेरे उलियों के जो touch है पता चलता रहे तो वो चीज यहां से पता चलता रहेगा आप उस वीडियो को देखेंगे तो आपको पता चलेगा आपने कहां कहां वीडियो में touch किया है इसके बाद और जी चीजे हैं वो ज़्यादा काम की नहीं है तो वो मैंने नहीं किया तो इस तरह से मैंने setting कर रखी है चाट का बटन आगया अब मैं जब भी चाहूंगा तम मैं इसको recording on कर दूँगा तो यह दिखिए अब मैं चाहता हूँ कि मैं recording on कर दूँँ तो यह मैंने यहां से कर दिया recording पर touch और यह one two numbering चलने लगी तो यह recording on है अब यह आपको मैं यहां दिखा जेता हूँ इसको तो आप कहीं भी ले जा सकते हैं इस तरह से पतापड़ी आप यहां पर रख रख का और यहीं पर touch करना है तो इसको उठा के तो इसको उठा के और इसको गिसका के उपर आप रख सकते है ठीक है कुछ देर में गायब हो जाएगा यह जो बटन है यह आपकी recording में नहीं नजर आएगा यह एक खास बात है तो इस तरह से आप अपनी screen को record कर सकते हैं और कोई भी वीडियो बना सकते हैं तो इस तरह से आजकल हर smartphone में यह चीजे होनी चाहिए काफी काम में आती है ताकि आप अपनी screen record करके screenshot लेके किसी को बेज सको ठीक है इस तरह से काम आसान हो जाता है तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजे वीडियो को और वीडियो को share करिए ज़्याद ज़्यादा और हमारे चैनल पर पहली बार आए है तो नीचे red color में subscribe लिखा हुआ है वहाँ पर click करने के बाद bell icon को दबा दें और हमेशा हमारे चैनल पर बने रहे हैं थैंकि दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में